एक सैंपल एनुअल रिपोर्ट, और ये मुगल स्टील मिल्स की है और इसमें इसका नीचे दिया हुआ है सारा लिंक, तो आप इसको खोलें और देखें इसमें क्या क्या चीज़ें अवेलेबल हैं। सबसे पहले इनने जो शुरू में दिया हुआ है ना, उनकी जो कोर वैल्यूज़ हैं, उन्होंने बारह पॉइंट्स मेंशन किए हैं कि हम इन वैल्यूज़ को रखकर आगे चल रहे हैं और हर वैल्यू के बारे में डिटेल एक्सप्लेनेशन है और सारा जो स्टाफ है उनका वो इनके अंदर रहकर ही काम कर रहा है। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि लेट द पीपल नो कि कंपनी की कोर वैल्यूज़ क्या हैं और यही वजह है कि ये एक अच्छी कंपनी में शुमार होती है और काफ़ी इनका बड़ा बिजनेस है। तो ये इनकी रिपोर्ट्स को अगर आप पेजेस पर जो चलें साथ साथ देखें तो शुरू में से आपको ये चीज़ें मिलेंगी। उसके बाद अकाउंट्स तो आते ही हैं बाद में, लेकिन दरमियान में जो चीज़ें हैं इनके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप इनको रीड करें। यहाँ तक है कि अगर कोई झगड़ा हो जाए लेट से कंपनी में किसी वजह से, किसी स्टाफ का कोई भी हो, तो उसको कैसे रिजॉल्व करना है वो भी मेंशन है। हर किस्म की चीज़ उन्होंने अपनी एक्सप्लेन की हुई है कि किस तरह से हमने इस कंपनी को लेके आगे चलना है, एनवायरनमेंट को कैसे ठीक रखना है और किस तरह से आप आप अपना कंपनी का जो डिसिप्लिन है उसको कैसे मेंटेन करना है। आप अगर ऐसे एरिया में काम कर रहे हैं जहाँ थोड़ा सा ख़तरनाक है, मशीनों का चलना है, तो वहाँ पर आप प्रोटेक्टिंग क्लोथिंग के बगैर नहीं जा सकते। तो this is how basically this is a very very important one. और मैं जैसे कह रहा हूँ कि ये एक रिपोर्ट नहीं है, इस तरह की बहुत सारी रिपोर्ट्स आपको मिलेंगी। और let me tell you another report, Lucky Cement, इसको हमने बेस्ट अवार्ड दिया है 2019 का, द बेस्ट अवार्ड, जिसने बहुत अच्छी रिपोर्ट बनाई। आप उसको लिंक पे जाकर पढ़ें और देखें कि उसमें उन्होंने क्या क्या दिया हुआ है। और ये एक दफ़ा देखनी पड़ेंगी ज़रूर आपको ये रिपोर्टें, क्यों इसलिए कि only then you will see कि the purpose of this course was कि जी एक एनुअल रिपोर्ट जो बनेगी और वो उसको किन पैरामीटर्स से गुजर कर इस स्टेज तक पहुंचती है, तो कि आपको पता चल जाएगा कि रिपोर्ट्स में सिर्फ फाइनेंशियल अकाउंट्स ही नहीं हैं, but lot of things are, lot of things are. आप देखें, आप देखें बैंक से अगर हम लोन भी ले लेते हैं ना, तो ये भी बताना पड़ता है कि लोन आउटस्टैंडिंग बैलेंस शीट में तो है, लेकिन वो सिक्योर्ड है, अनसिक्योर्ड है, रेट ऑफ मार्कअप क्या है, उसकी रिपेमेंट कैसे होनी है, ये सारी डिटेल भी इसमें होती है। लेकिन ये है कि जब आप इसको गो थ्रू करें तो आप देखेंगे कि पेज बाय पेज उठते चले जाएं, हर चीज़ उसमें नज़र आएगी। आप उसका जो कोड ऑफ एथिक्स है उसके बारे में देखें उन्होंने क्या क्या मेंशन किया हुआ है, इसी तरह रिव्यू के बारे में देखें क्या किया हुआ है, ऑडिट रिपोर्ट्स को उनकी पढ़कर देखें क्या किया हुआ है। अच्छी कंपनी की रिपोर्ट सारी क्लीन ही होती हैं, सारी एक जैसी ही होती हैं, लेकिन स्टिल पैराग्राफ को पढ़कर तो देखें ना क्या है। तो ये चीज़ें जो है आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि किस तरीके से ये रिपोर्ट्स कंपाइल हो रही है। और इसके आखिरी पेज पर आपको दिया गया होता है जिसको कहते हैं प्रॉक्सी फॉर्म। प्रॉक्सी फॉर्म का मतलब होता है कि अगर आप एनुअल जनरल मीटिंग में ख़ुद से नहीं आ रहे हैं तो आप किसी को नॉमिनेट कर सकते हैं, it's up to you. तो this is how this report is basically. तो I request you please go through the one of the report, no matter it's a Mughal or it's another company, any company, but you must go through it. Thank you very much.